Now students इस क्वेश्चन को देखिए सीबीएसई 2017 में आया कंपार्टमेंट के पेपर में। कह रहा है InthegivenfigPA and PB, okay तो यहाँ से देखो जरा, ये PA और PB क्या है, टेंजेंट है। कह रहा है कि एक्सटर्नल point P से ड्रॉ किए गए टेंजेंट PA और PB है, ठीक है। CD is another tangent touching, तो ये देखो CD एक और टेंजेंट है, ये इस तरीके से CD एक और टेंजेंट आ रहा है जो इस सर्कल को Q point पे टच करता है, ठीक। नाउ अब आपसे कह रहा है कि इफ PA 12 है, बहुत ध्यान से कर लो, ये P से A तक पूरा कितना है, 12 है, ये पूरा 12, बहुत आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। ये PA पूरा कितना है, 12 है, QC कितना है, और देखो लिख रहा है QC is equals to DQ is equals to 3, मतलब जितना QC है उतना ही क्या है आपका, उतना ही DQ है। तो QC देखो Q से लेके C तक कितना है, 3, और इसी तरीके से D से Q तक कितना है, 3, सही है। अब एक बात बताओ, बहुत आसान हो गया, देखो C से लेके Q तक जितना होगा, जितना CQ होगा उतना ही C होगा, एक्सटर्नल पॉइंट से ड्रॉ किए गए tangent CA is equals to CQ, CA is equals to CQ हो जाएगा। तो यहां से देखो ये अगर 3 है CQ तो CA भी कितना हो जाएगा आपका, 3 हो जाएगा, सही है। अब आप चेक कर लो, ठीक इसी तरीके से D से Q तक और D से B तक इक्वल होगा, यानी कि, अ, DQ is equals to DB, सही है ना, DQ is equals to DB, correct. Check कर लो, DQ कितना है 3, तो DB कितना है 3, ये लो, सही है। अब सुनो, अब ध्यान से चेक कर लो, उसने हमसे क्या पूछा है, PC plus PD, यानी कि पहले तो आप PC की लेंथ निकालो। अब आप खुद चेक करो उस डायग्राम को, अगर मैं आपसे ये बोलूं हाँ कि PC नहीं नहीं PC की लेंथ, PC की लेंथ P से लेके ओनली C तक 9 हो जाएगा, क्या 12 माइनस 3, भाई चेक करो ना, पूरे 12 में से 3 हटा दोगे तो PC आ जाएगा, यानी कि ये वाला मैं ब्लू कलर से लिख रहा हूँ, ये PC का लेंथ आ जाएगा 9, सही है, यानी कि 12 माइनस, और आपको एग्जाम में लिखना भी पड़ेगा कि PC की लेंथ कैसे मिल रही, PA में से AC माइनस करके, तो PA माइनस AC है ना, PA माइनस लिखा है, ये माइनस, PA माइनस AC, PA कितना है 12, AC कितना आपका 3, तो इस तरीके से जो PC आ गया आपका 9 सेंटीमीटर आ गया, बहुत बढ़िया। अब सुनो, सिमिलरली, सिमिलरली आप ध्यान से चेक करोगे अगर, अ, तो, अ, बहुत ध्यान से चेक करना, बहुत ध्यान से देखो, जितनी PA की लेंथ है उतनी ही PB की लेंथ है, यस और no, PA is equals to PB, check कर लो, PA is equals to PB है ना, एक्सटर्नल पॉइंट से ड्रॉ किए गए टेंजेंट के लेंथ इक्वल होते हैं, तो जितना P से A तक होगा उतना ही P से B तक होगा। अब P से A तक कितना था, 12 था, तो PB भी कितना हो जाएगा 12, तो PA PB दोनों ही 12 के इक्वल हो जाएंगे, एक्सटर्नल पॉइंट से ड्रॉ किए गए टेंजेंट इक्वल होते हैं, ठीक। नाउ अब कहने का मतलब ये है कि यहां से देखो ये PB कितना आ जाएगा आपका 12, ये लो पूरा, ठीक है। अब बताओ PD कितना बचेगा, 9, सही है ना, ये देखो ये PD कितना बच जाएगा आपके पास 9, P से डी तक, ठीक है ना भाई, ट्वेल्व माइनस थ्री, यानी कि हम लिख सकते हैं अपनी कॉपी में कि this P D is equals to P B minus D B, P B minus D B, सही है। PB कितना था ट्वेल्व और DB कितना था थ्री, ट्वेल्व माइनस थ्री कितना हो गया नाइन, यानी कि आपके पास PD कितना आ गया नाइन, सही है। अब सुनो, PD आ चुका, PC आ चुका, दोनों को ऐड कर दो तो PC और प्लस PD कितना हो जाएगा एटीन हो जाएगा। PC कितना है नाइन और PD भी कितना है नाइन, सो नाइन प्लस नाइन कितना हो गया एटीन सेंटीमीटर, ठीक है। So this is your final answer, यानी कि PC plus PD कितना हो गया आपके पास एटीन सेंटीमीटर, करेक्ट कर लीजिए।